Everyone, welcome back to our channel Dhriti and Mom's creation. आज एक नया वीडियो लेकर के आ गए हैं। आशा करती हूँ कि आप लोगों को अच्छा लगेगा। पूरा वीडियो देखिए, रिक्वेस्ट है। तो यहाँ पे हम पानी पूरी बनाएँगे आज। तो पहले उसका आलू का चोखा बना लेते हैं। तो इसके लिए हम मटर को नमक हल्दी से बॉयल करके रखे हैं और यहाँ पे आलू ले लिए हैं बॉयल किया हुआ, और ले लिए हैं कटा हुआ प्याज, धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ और हरी मिर्च बाकी बारीक कटा हुआ। अब ये सबको अच्छा से मैश करेंगे और ये सब मिक्स कर लेंगे। मिर्ची यहाँ पे कम दिया है, आप लोगों को ज़्यादा चाहिए तो आप लोग ज़्यादा दे सकते हैं। तो अभी सबको एक साथ अच्छा से मिक्स कर ले रहे हैं, क्योंकि हम लोग जमशेदपुर में जो पानी पूरी है ऐसे ही आलू के चोखा और मटर के साथ खाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम थोड़ा इमली को भिगा के रखे थे, अभी इमली में थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको अच्छा से हाथ से मैश कर ले रहे हैं। और बाहर का पानी पूरी खाना इतना हाइजीनिक नहीं होता है, तो इसीलिए अगर हम लोग घर पे बना के खाते हैं तो बच्चे लोगों को भी कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। तो इसीलिए हम यहाँ पे घर पे कभी-कभी बनाते हैं। तो यहाँ पे दे दिए हैं इमली का पानी, अब दे दिए हैं जो बॉयल किया हुआ मटर था वो इसमें डाल दिए। और अभी इसमें थोड़ा सा नमक पहले से दे के रखे थे, अभी यहाँ पे थोड़ा सा और नमक डाल दिए। इसमें काला नमक देते तो ज़्यादा अच्छा रहता, लेकिन मेरे पास ख़त्म हो गया तो ऐसे ही नॉर्मल नमक ही डाले हैं इसमें। और अभी इसमें डालेंगे फ्राई किया हुआ धनिया और सूखा मिर्चा का पाउडर, तो इसी से इसमें टेस्ट आता है। तो ये डालेंगे, ये डालने के बाद अच्छा से सबको फिर से मैश कर लेंगे। अभी इसमें थोड़ा सा और इमली का पानी डालें तो इमली का पानी से इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। तो देखिए इस तरह से हम इसको रेडी कर ले रहे हैं। और आज हम पानी पूरी के साथ दो जो पानी है वो रेडी किए हैं। यहाँ पे ले लिया है हम तीखा पानी, तो जैसा नॉर्मल जो इमली है उसको भिगो करके धनिया पत्ता के साथ रेडी करके रखे हैं। यहाँ पे डाल देंगे पानी पूरी मसाला, इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। तो देखिए मेरा पानी रेडी हो गया। यहाँ पे हम ले लिया है मीठी चटनी, तो इसमें खजूर और इमली गुड़ का जो पतला सा चटनी है उसमें हम थोड़ा पानी मिक्स कर दिए हैं। बस मेरा दोनों चटनी जो पानी है वो रेडी है। और यहाँ पे ले लिए हैं पानी पूरी का पूरी। अभी हम लोग पानी पूरी पर अटक करेंगे। अभी हम लोग तोड़ रहे हैं और पहले रेडी करके देख रहे हैं कैसा टेस्ट है, नमक वमक सब ठीक ठाक है क्या नहीं। और अभी इसमें दे दिए हैं तीखा पानी।
और इसमें दे दे रहे हैं मीठा पानी। हम लोग यहाँ पे जैसे यहाँ पे हम लोग खट्टा पानी से ही खाते हैं, लेकिन बॉम्बे में मीठा और तीखा दोनों पानी से खाते थे तो Dhriti को भी वही आदत है तो हम लोग घर पे बनाते हैं तो मीठा तीखा दोनों पानी बनाते हैं। आप लोग एक बार बना के देखिए, बहुत अच्छा लगेगा खाने में टेस्ट। और हम लोग अभी ये खा लेंगे और आज का और एक आइटम है, अभी हम लोग खाएँगे कोनेटो। कभी कभी हम लोग माँ बेटी घर पे दोनों ऐसे ही एंजॉय कर लेते हैं। तो अभी हम लोग कोनेटो खा लेंगे और Dhriti को भी थोड़ा अच्छा लगता है, हम उसके साथ ऐसा खाते हैं तो। तो अभी हम लोगों का रात का यही डिनर हो जाएगा। आज और एक चीज़ बनाए थे वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, custard, fruitcustard. ये बहुत इजी प्रोसेस से हम बनाए हैं। पहले एक बार बनाए थे तो बहुत ही गाढ़ा हो गया था, तो अभी देखिए हम एकदम परफेक्ट रेसिपी लेकर के आए हैं। तो यहाँ पे हम दूध ले लिए हैं। दूध हम पहले बॉयल कर लिए थे, फिर भी एक बार हम इसमें और एक बार दूध को अच्छा से कढ़ाई में बॉयल कर ले रहे हैं। ये दूध बॉयल हो जाएगा तो अभी हम इसमें एक बार उबाल आ जाएगा तो इसका जो काम है हम शुरू करेंगे। तो देखिए दूध को गर्म कर ले रहे हैं अच्छा से। अभी हम इसमें दे दे रहे हैं छोटा बाटी का एक बाटी शक्कर, क्योंकि ये ज़्यादा मीठा नहीं करेंगे क्योंकि फ्रूट्स भी मीठा ही होता है। तो देखिए इसमें हम दूध और चीनी को अच्छा से पिघलने देंगे और अभी इसमें से दो चम्मच जो दूध है हम इसमें से निकाल ले रहे हैं। अभी इसमें क्या करेंगे, जो custard पाउडर है ये लेंगे, लेकिन ज़्यादा नहीं लेंगे। आ, मेरा हम हम जितना दूध लिया है इसमें एक से डेढ़ स्पून का जो custard पाउडर है ये उतना ही काफ़ी हो जाएगा। तो देखिए अभी हम यहाँ पे डेढ़ स्पून तक हम लिए हैं और इसको दूध में अच्छा से घोल ले रहा है, कोई लम्स नहीं रहेगा इसमें, तो तभी बहुत अच्छा custard बनेगा। और ठंडा ठंडा custard खाने में बहुत अच्छा लगता है, Dhriti को बहुत पसंद है। तो इसके लिए अभी हम दूध को बॉयल होने देंगे और थोड़ा थोड़ा करके custard का जो लिक्विड करके रखे हैं थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। तो देखिए अभी हम थोड़ा करके दूध मिक्स कर रहे हैं और अभी अच्छा से इसको बॉयल होने देंगे तो ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा। तो इतना ही कंसिस्टेंसी चाहिए मेरे को। अभी देखिए ये थिक हो जा रहा है। देखिए अभी इतना ही चाहिए मुझे, तो इससे बहुत अच्छा जा, ना ज़्यादा गाढ़ा होगा ना ज़्यादा पतला। अभी हम जो फ्रूट्स कट करके रखे थे वो सब डाल दे रहे हैं। अभी दे दे रहे हैं ग्रेप्स और इसमें दे दे रहे हैं बनाना और जो आमंड है वो थोड़ा सा इसमें डाल दिए हैं और इसको थोड़ा सा पका लेंगे।
थोड़ा सा और बॉयल हो जाने देंगे। देखिए एकदम परफेक्ट हो गया है। अब इसको सर्व करेंगे। तो एक बॉल ले लिए हैं, इसमें दो चम्मच हम custard डाल दिए और ऊपर से यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स और ऊपर से टूटी फ्रूटी। बस रेडी हो गया। आज का वीडियो इतना ही, फिर मिलेंगे दूसरे ब्लॉग में।